दो महिने से जारी रूस युक्रेन युद्ध के चलते दुनिया पर तीसरे विश्व युद्ध का खत्रा मंड़ा रहा है कई देश इस युद्ध में युक्रेन की मदद कर रहे हैं ऐसे में खबर है कि भारत एक बार फिर अपने दोस्त रूस के साथ खड़ा दिख रहा है खबरों के मुताबिक कई देशों की तरह जापान ने भी अपने सेन्य विमानों के जरिये युक्रेन के शर्नाथियों को भारत के रास्ते मदद भेजने का प्रस्ताव रखा था इन विमानों के जरिये युक्रेन के शर्नाथियों को अब मदद भेजी जाएगी सिर्फ यही नहीं जापान अब ये समान एप्रिल के आखरी दिनों के बजाए मई में भेजेगा जपानी अकबार ने कैई ने बताया कि नए प्लैन के मुताबिक जपान अब अपने ट्रांस्पोर्ट विमानों के सप्लाई सिर्फ UAE में करेगा बता दे कि इससे पहले इससे भारत में किया जाना था लेकिन भारत ने जपान के इन विमानों को तरने की इजाज़त नहीं दी थी जपान की ये सप्लाई मई से शुरू होकर जून के अन तक चलेगी हर हफ़ते एक विमान भेजने का प्लान है जपान कंबल और बाकी समानों को अपने C2 ट्रांस्पोर्ट विमान पर लोट करेगा और उसे फिर से पोलैंड और रोमानिया ले जाएगा पोलैंड और रोमानिया में सबसे ज्यादा शरनाती है जपान का कहना है कि वो शरनातीों पर सयुक्त राष्ट्र उच्चा युक्त के अनुरोध पर मानवी अंतराष्ट्रियस सहायता कारिकरम के तहट इस सप्लाई को भेज रहे इससे पहले जपान का प्लैन था कि UAE की वज़ाए इस सप्लाई को भारत में विमान पर लादा जाए रिपोर्ट्स के मुताबिक नए प्लैन को कैबिनेट की मीटिंग में शुक्रवार को रखा जाएगा जपान सरकार के अधिकारियों का दावा है कि भारत के साथ कारेकारी स्तर का समझोता हो गया था लेकिन अचानक से नई दिल्ली ने इसे खारिच कर दिया दरसल भारत के रूस के साथ दोस्ताना संबंध है और यूक्रेन युद्ध में वो पूरी तरह से टथस्थ रहा है भारत ने पश्चमी देशों की तरफ से रूस के उपर लगाई गई पाबंदियों में शामिल होने से इंकार कर दिया है भारतिय विदेश मंत्राले ने साफ किया है कि भारत अपनी जमीन से जपान के सैन्य विमानों को यूक्रेन को सप्लाई भेजने के अनुमती नहीं देगा भारतिय विदेश मंत्राले ने कहा है कि सैने विमानों की जगा पर व्यवसाइक उडानों का अनुमती दी जा सकती है विदेश मंत्राले के प्रवक्ता अरिदम बाक्ची ने कहा कि जपान ने मुंबई में सैने विमानों को लैंड करने की अनुमती मांगी थी जपैन यहां से युक्रेन को मानविय सहायता भेजना चाता था बाक्ची ने कहा कि हमने जपैन को बता दिया है कि इस तरह की सप्लाई को व्यवसाइक विमानों का इस्तमाल करने पर इजाज़त दी जा सकती है विशलेशकों के मुताबिक जापान सेन विमान के जरिये मदद भेज कर युक्रेन पर रूस को संदेश भेजना चाता है युक्रेन युद पर तथस्त रूप के कारण भारत को ये मनजूर नहीं था झाल